तो चलिए आज बनाते हैं कम तेल कम मसाले में लौकी की बहुत ही टेस्टी हेल्दी सब्जी। आप इसे एक बार ज़रूर बनाएं। एक बार बनाकर खा लीजिएगा तो बार-बार इस recipe को बनाना और खाना पसंद करेंगे, सभी को पसंद आएगा। अगर हमारी वीडियो आपको थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगेगा तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा जिससे हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। तो चलिए recipe banana हम शुरू करते हैं। हमें 1 kg लौकी को छीलकर छोटे-छोटे पीसेस में कट करना है। अभी हमें गैस पे चढ़ा देना है कढ़ाई को और इसमें हमें डाल देना है तेल। आप जो भी तेल खाते हैं उस तेल में सब्जी को बना सकते हैं। हमें 2 चम्मच तेल डालना है। मैं सरसों का तेल ली हूँ। अभी हमें इसमें डाल देना है 1/4 चम्मच जीरा, 1/4 चम्मच हमें इसमें डाल देना है सरसों। काला या पीला आप कोई भी सरसों ले सकते हैं। और अभी हमें इसमें डाल देना है 10 से 12 मेथी के दाने। मेथी के दाने ज़रूर डालिएगा, इससे बहुत ही अच्छा सब्जी में फ्लेवर आता है। हमें बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, 10 से 12 दाने ही डालना है। इन सबको क्रैक्स होने देना है। क्रैक्स होने के बाद हमें इसमें डाल देना है 4-5 लहसुन के कलियों को बारीक काट कर डालना है। और अभी हमें इसे चलाते हुए हल्का ब्राउन होने तक भूनना है। लहसुन का फ्लेवर इस सब्जी में बहुत ही बढ़िया आता है, तो इसे ज़रूर डालें, इससे काफ़ी टेस्ट बढ़ जाता है सब्जी का। अभी हमें इसमें डाल देना है एक बारीक कटा हुआ हरा मिर्च। अगर आप ज़्यादा तीखा खाना पसंद करते हैं तो ज़्यादा भी डाल सकते हैं। इसे हमें चला लेना है और अभी हमें इसमें डाल देना है कटे हुए लौकी को। एक बार इस तरीके से अगर lauki ki sabji को बनाकर खा लीजिएगा तो यकीन मानिए बाकी तरीकों को भूल जाइएगा। ये बहुत ही कम तेल कम मसाले में बनता है और खाने में इतना टेस्टी लगता है कि क्या ही कहना। अगर एक बार बनाकर खाइएगा तो इसे बार-बार बनाना और खाना पसंद करेंगे, सभी को पसंद आएगा। अभी हमें इसे चला लेना है। गैस का फ्लेम हमें हाई कर लेना है और लौकी को चलाने के बाद हमें इसमें डालना है आधा चम्मच हल्दी पाउडर। सारे मसाले छोटे वाले चम्मच से हैं। हमें इसमें बहुत ज़्यादा मसाले नहीं डालना है। अभी हमें इसमें डाल देना है 1/4 चम्मच काली मिर्च पाउडर, 1/4 चम्मच जीरा पाउडर। बस इतना ही हमें मसाले डालना है। इतने मसाले में ये बहुत ही टेस्टी सब्जी बनता है, इससे ज़्यादा हमें मसाले नहीं डालना है। और अभी हमें इसमें डाल देना है नमक। नमक आप अपने स्वाद अनुसार डालें।
अभी हमें इसे चला लेना है। नमक डालने से लौकी काफ़ी जल्दी पानी को छोड़ देता है और सब्ज़ी काफ़ी जल्दी पक जाता है। हमें इसमें अलग से पानी डालने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। लौकी में इतना पानी होता है कि ये सब्ज़ी अपने आप एकदम पक जाता है। अभी हमें कढ़ाई का ढक्कन लगा देना है। गैस का फ्लेम हमें लो कर लेना है। हमें इसे लो हीट पे पकाना है, तभी सब्ज़ी अच्छे से पकेगा। अगर आप हाई फ्लेम पे इसे पकाइएगा तो पानी जल्दी सूख जाएगा और सब्ज़ी अच्छे से पकेगा नहीं, तो आपको अलग से भी पानी डालना पड़ेगा। इसीलिए हमें गैस का फ्लेम लो रखना है और इसे हमें ढक ढक कर भुनना है। थोड़े थोड़े देर में हमें कढ़ाई का ढक्कन हटाना है और सब्जी को चला लेना है। थोड़े देर बाद हमें वापस कढ़ाई का ढक्कन हटा लेना है। तो देखिए सब्जी का क्वांटिटी भी काफ़ी कम हो चुका है और लौकी काफ़ी पानी को छोड़ रहा है। इतने पानी में एकदम सब्जी अच्छे से पक जाता है। आपको लगे कि अगर लौकी अच्छे से नहीं पक रहा है तो आप थोड़ा पानी ऊपर से भी डाल सकते हैं। अभी हमें वापस कढ़ाई का ढक्कन लगा देना है। थोड़ी देर बाद हमें कढ़ाई का ढक्कन हटाना है और लौकी को हमें चला लेना है। तो देख सकते हैं सब्जी का क्वांटिटी भी काफ़ी कम हो चुका है। सब्जी काफ़ी हद तक पक चुका है। अभी हमें थोड़े देर के लिए और इसे पकाना है। चलाने के बाद हमें वापस कढ़ाई का ढक्कन लगा देना है और इसे हमें थोड़े देर के लिए और पकने देना है।
सब्जी को पकते हुए 25 से 30 मिनट का समय हो चुका है। सब्जी अच्छे से पक चुका है, एकदम सॉफ्ट हो चुका है। अभी हमें इसे हल्का मैश कर लेना है और सब्जी से एक्स्ट्रा पानी को हमें सुखा लेना है। तो गैस का फ्लेम हमें हाई कर लेना है। हाई फ्लेम पे काफ़ी जल्दी इसका पानी सूख जाएगा और हमें इसे चलाते रहना है। थोड़ी देर बाद आप देख सकते हैं lauki ki sabji से पानी काफ़ी सूख चुका है। अभी हमें गैस का फ्लेम ऑफ कर देना है। तो अभी आप देख सकते हैं lauki ki sabji बनकर तैयार है। आप इसे रोटी, चावल, पूड़ी, पराठे के साथ सर्व कर सकते हैं। सभी को काफ़ी पसंद आएगा, तो एक बार ज़रूर ट्राई करें। अगर हमारी वीडियो आपको थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगा होगा तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, अपने फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। कमेंट में ज़रूर बताइएगा ये रेसिपी आपको कैसा लगा। Thank you for watching.